नमस्ते दोस्तों, Sonia's Cooking में आप सबका स्वागत है। क्या आपने कभी सोचा है Pizza भी कभी हेल्दी हो सकता है? जी हाँ, ये बहुत ही healthy pizza है, keto pizza कह सकते हैं। सबसे पहले हम वेजीज़ को कट करेंगे। यहाँ पर मैं आपके साथ एक ये शिमला मिर्च का हैक शेयर कर रही हूँ। ये जो शिमला मिर्च होता है ना, इसको कट करने का ये आसान तरीका है कि इसकी जो लाइंस हैं उसमें आप वहाँ से इसमें कट लगाएं और उसके बाद एक एक करके तीनों पार्ट्स अलग कर देंगे तो जो उसके सीड्स हैं वो अपने आप ही अलग हो जाएंगे। अगर वो चार लाइंस वाला होता है तो आप चार लाइंस में भी कट लगाएंगे, तब वो चार पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। सबसे पहले मैं शिमला मिर्च के स्क्वायर्स कट कर रही हूँ। इसके अलावा बाकी जो टमाटर, प्याज और हरी मिर्च है इनको भी मैं स्क्वायर में कट कर लूँगी। ये देखिए हमारी वेजीज कट कर तैयार है। यहाँ पर मैंने लो फैट घर पर पनीर बनाया है, इसलिए गोल बनाया है। अगर आप मार्केट से ला रहे हैं तो अगर स्क्वायर पनीर आता है तो आप स्क्वायर Pizza भी बना सकते हैं। मैंने पनीर को दो पार्ट में डिवाइड किया है। थोड़ी सी पतली लेयर लेनी है, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं लेनी है। पैन में हल्का सा घी लगाया है, दोनों साइड से मैं इसको हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लूँगी और उसके बाद जब तक हम वेजीज लगाएंगे तब तक वो नीचे से बहुत अच्छे से क्रिस्प हो जाएगा। सबसे पहले मैं पनीर के ऊपर यानी कि Pizza बेस के ऊपर Pizza सॉस लगा रही हूँ। आप शेज़वान भी लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, प्लेन सॉस है आपके पास तो आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं, तब भी आपका Pizza बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। मैंने थोड़े से ऑलिव्स लगाए हैं, शिमला मिर्च लगा रही हूँ, टमाटर के जो पीसेस मैंने कट किए हैं, प्याज के पीसेस, इन सबको मैं इस Pizza के ऊपर लगा रही हूँ। इसके अलावा अगर आप चाहें कि आपको चीज़ डालना है तो आप डाल सकते हैं। मैंने लो फैट Pizza बनाया है, हेल्दी डाइट के हिसाब से, वेट लॉस के हिसाब से मैं बना रही हूँ, तो मैं इसमें चीज़ नहीं ऐड कर रही हूँ। आप लो फैट चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऊपर से मैंने नमक डाला है, स्प्रिंकल किया है ओरिगेनो और थोड़े से चिली फ्लेक्स को स्प्रिंकल कर रही हूँ। बहुत ही स्वादिष्ट Pizza बनेगा। दो मिनट के लिए ढक कर पकाऊंगी ताकि ये वेजीज थोड़ी सी गर्म हो जाएं। ये देखिए, अरे वाह, यम्मी। Thanks for watching. मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और हाँ, पास में जो Bell Icon है ना, उसको दबाना बिल्कुल ना भूलें।